दोस्तों, अंडर एक लाख रुपए के अंदर मिलने वाली जितनी भी सेकेंड हैंड गाड़ियाँ होती हैं, ये हर परिवार के सपनों को पूरी करती हैं। परिवार की पहली गाड़ी जिससे आप अपने ढेरों यादें बनाते हैं। और सेकेंड हैंड गाड़ियाँ दिल से काफ़ी जुड़ी होती हैं क्योंकि हम पहली बार ज़िंदगी में अपग्रेड करते हैं। आज की वीडियो में आपके लिए ऐसी ही वीडियो लेके आया हूँ जहाँ पर मैं आपको अंडर एक लाख रुपए के अंदर मिलने वाली इंडियन मार्केट में पांच सबसे बेस्ट second hand Cars की लिस्ट बताऊंगा। और आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत कुछ इन्फॉर्मेटिव मैं बताने वाला हूँ कि कौन सी गाड़ी एक लाख रुपए के अंदर रहती है बेस्ट। और चलिए शुरू करेंगे बिना किसी देरी के। अगर आप चैनल AUTO HUB पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। नंबर फाइव दोस्तों, ये है मारुति सुजुकी 800। अगर आप जीवन में अपनी पहली गाड़ी लेना चाहते हैं, बजट तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार है, चालीस हज़ार है, तो इस गाड़ी से बेहतर कुछ है ही नहीं और इसके अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं है। 800 एक वी एफ एम कार है जिसमें 800 सीसी का इंजन आता है। इस गाड़ी की जो फील है वो बाइक नेक्स्ट लेवल की है। अगर आप इसे फर्स्ट कार के तौर पे देखते हैं तो इस गाड़ी में बहुत ही पावर देखने को मिल जाती है, एसी हीटर सब कुछ आ जाता है। अगर आप इस गाड़ी को एक लाख के अंदर में तलाश रहे हो तो सन 2000 से लेके सन 2007 तक का मॉडल काफ़ी आसानी से मिल जाता है एक लाख के अंडर में। 800 गाड़ी की सबसे बड़ी मुझे खासियत जो लगती है दोस्तों वो है इस गाड़ी का ड्राइविंग। या दोस्तों, ये गाड़ी कोई भी चला सकता है, जो लोग नए ड्राइवर होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा है, प्लस परिवार के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी गाड़ी है क्योंकि इस गाड़ी का मेंटेनेंस काफ़ी कम है और एवरेज भी ठीक ठाक निकाल ही देती है, लेकिन ज़्यादा पुरानी होने पर इस गाड़ी की एवरेज गिर जाती है, ये बात नोटिस कर लीजिएगा। नंबर चौथा, यह है दोस्तों हुंडई की सेंट्रो। अब नो डाउट अगर आपको सेंट्रो जिप मिले तो भी सही है, सेंट्रो मिल गया तो भी सही है। एक लाख के अंदर मेरे ख्याल से सेंट्रो का सन 2003 से लेके आठ तक का मॉडल काफ़ी आराम से मार्केट में मिल जाता है। सेंट्रो गाड़ी दोस्तों काफ़ी रिफाइंड इंजन के साथ आती है। इस गाड़ी की सब कुछ बहुत अच्छी है, पावर भी अच्छी है, लेकिन इस गाड़ी को लेने से पहले एक बात का ख्याल रखिएगा कि हुंडई की पुरानी वाली सेंट्रो में एवरेज बड़ी घटिया सी आती थी। तो मैं आपको चौथे नंबर पे इसे इसलिए दे रहा हूँ कि जिन लोगों को लग्जरीनेस का मज़ा चाहिए एक लाख के अंदर, तो इस गाड़ी का इंजन काफ़ी साइलेंट है, सस्पेंशन बहुत अच्छे हैं और एक लग्जरी फीलिंग देती है। लेकिन एक बात दिमाग में लेके चलिएगा कि इस गाड़ी में माइलेज नहीं मिलता है, आठ, नौ, दस, बारह, तेरह, इससे अधिक माइलेज ये गाड़ी नहीं खींच पाती है, जिस वजह से आप चौथे पे सेंट्रो देख सकते हैं, लेकिन माइलेज भूल जाइएगा। नंबर तीसरे पे यह है चेवलेट की स्पार्क। अब ये एक अमेरिकन हैचबैक है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका बजट भाई पचास साठ हज़ार है और आपको एक लग्जरी चाहिए तो Chevrolet spark भी काफ़ी अच्छी डील हो सकती है। यह गाड़ी दोस्तों आपको माइलेज जो देती है वो काफ़ी आराम के साथ आपका चौदह, पंद्रह, तेरह का माइलेज बहुत आराम के साथ निकाल देती है। जो पावर फिगर्स की मैं बात करता हूँ तो ये गाड़ी आराम के साथ सत्तर बी एच पी तक का पावर जनरेट करती है। टॉप स्पीड दोस्तों गाड़ी की 130, 140 तक बहुत आराम के साथ जाती है। बस इस गाड़ी की जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत मजबूत है और गाड़ी स्टेबल है, हाईवे पे भगा दो कोई टेंशन नहीं। और ये आपके परिवार के लिए पहली यादगार गाड़ी भी बन सकती है Chevrolet spark, जिससे आपकी यादें जुड़ें। इस गाड़ी की जो कीमतों की मैं बात करूं तो यार ये गाड़ी आपको मिल जाएगी दो हज़ार पाँच से लेके आराम के साथ 2015 तक का मॉडल भी मिल जाएगा आपको एक लाख के अंदर में। अभी हाल ही में एक गाड़ी बिकी थी मेरे परिचित में, जहां पर 2014 मॉडल था और गाड़ी बिकी है मात्र 95,000 में। तो अगर आपको एक वैल्यू फॉर मनी अफोर्डेबल गाड़ी चाहिए तो मेरे ख्याल से ये बेस्ट डील होगी आपके लिए Chevrolet spark. अगर आप नब्बे हज़ार भी दोगे तो इस गाड़ी का 2010 मॉडल आपको मिल जाएगा। तो I think ये गाड़ी मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा प्रेफर मैं करूँगा अगर आपको सेकेंड हैंड मार्केट में एक वेल मेंटेन्ड गाड़ी चाहिए जिसमें माइलेज हो, पावर परफॉर्मेंस हो और प्लस लग्जरीनेस हो। नंबर दूसरी दोस्तों ये है ऑल्टो 800, एक सपनों की गाड़ी, एक क्यूट सी सुंदर सी गाड़ी है जो कि आपको भारतीय मार्केट में एक लाख के अंदर मिल जाएगी। लेकिन याद रखिएगा इस गाड़ी का आपको कभी भी लेने जाएंगे तो आपको पुराना वाला ही मॉडल मिलेगा एक लाख के अंदर। जो इसकी मैं अगर मैं सन की बात करूँ तो एक लाख के अंदर आपको इस गाड़ी का आराम के साथ दो हज़ार चार से लेके नौ तक का मॉडल मिल जाता है। ऑल्टो एक छोटी साइज की गाड़ी है, सीखने वालों के लिए बहुत अच्छी गाड़ी होती है। गाड़ी में माइलेज 20 तक का देता है, माइलेज ही इसकी सबसे बड़ी रीज़न है ख़रीदने की। पावर स्टीयरिंग इसमें आ जाता है जिस वजह से गाड़ी काफ़ी ज़्यादा पसंदीदा बन जाती है। और इस गाड़ी को भी आप देख सकते हैं ऑल्टो 800 को। लेकिन याद रखिएगा ऑल्टो 800 ऑल्टो 800 अक्सर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यूज्ड कंडीशन में मिलती है, तो लेते वक्त थोड़ा सतर्क रहिएगा। I think मेरे हिसाब से जो मैंने आपको पहला Chevrolet spark बताया वो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन होगा ऑल्टो के मुकाबले। अब बात करेंगे नंबर वन गाड़ी की जो कि आप ले सकते हैं इंडियन मार्केट में अपने परिवार के लिए, तो वो है दोस्तों tata nano. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। अब कुछ लोग ये नाम सुन के भड़क जाएंगे कि भाई कितनी भद्दी सी गाड़ी सजेस्ट कर रहे हो, कैसी गाड़ी सजेस्ट कर रहे हो। तो इस गाड़ी को सजेस्ट करने के पीछे मेरे पास ऑलरेडी बहुत से ऑप्शन है। पहली बात तो दोस्तों अगर आप नैनो में एक लाख रुपए लगा दोगे तो आपको 2017 मॉडल मिल जाएगी, पचास हज़ार लगाओगे तो भाई 2013 मॉडल भी मिल जाती है, जिस वजह से आपको नया डिज़ाइन मिलता है, नया टेक्नोलॉजी मिल जाता है। गाड़ी में आपको 25 का माइलेज देखने को मिलता है जो कि आपके लिए, आपके परिवार के लिए जेब पे बहुत कम खर्च पड़ता है। गाड़ी में एसी से हीटर से लेके सब कुछ लैस देखने को मिलता है और 2015 के बाद वाले मॉडल में तो पावर स्टीयरिंग भी, भी आ जाता है। तो भाई मेरे सस्ते में आपको क्या चाहिए? माइलेज चाहिए था, मिल गया। लग्जरीनेस चाहिए था, मतलब एसी हीटर चाहिए था, वो भी मिल गया। गाड़ी में लो मेंटेनेंस चाहिए था, नए मॉडल की गाड़ी चाहिए थी, वो भी मिल गया। जिस वजह से दोस्तों number one choice in my opinion Nano है। लेकिन अगर आपको नैनो किसी कारणवश नहीं पसंद आती तो आप स्पार्क देख लीजिएगा। ओवरऑल दोस्तों इन माय ओपिनियन स्पार्क ले लो या नैनो ले लो। ऑल्टो अच्छी कंडीशन में मिल जा रहा है तो वो भी उठा लीजिएगा, लेकिन मेरे ख्याल से मार्केट के अंदर ऑल्टो बहुत कम चांसेस होते हैं कि एक लाख के अंदर एक अच्छी कंडीशन में ऑल्टो मिल जाए। तो इसलिए मेरे ख्याल से ऑल्टो को आप थोड़ा सा साइड में रख के स्पार्क और नैनो फोकस करें। ओवरऑल दोस्तों अपनी पहली गाड़ी कौन सी थी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और भी ऐसे वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब AUTO HUB.